नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका बिज्नस दोस्त आशी शगरवार और आप सभी देख रहे हैं फ्रेंचाइज बताओ दोस्तों फ्रेंचाइज बताओ पर मैं आज आपके बिज्नस के लिए एक बहुत ही जब्रदे सॉलुशन लेकर आया हूँ और साथे साथ ये वो लोन को परिशान होना पड़ता है और लास्टली लोन कई बार मिलता है और कई बार नहीं मिलता है तो आप अपने सेंटर से इन सभी लोगों को solution प्रोवाइड कर सकते हो आसानी से आप उनको MFI से लोन दिलवा सकते हो NBFC से लोन दिलवा सकते हो मुद्रा लोन प्रोवाइड करा सकते हो तो आप एक सेंटर से सिर्फ लोन्स ही नहीं लोन्स के अलावा भी बहुत सारी सर्विसेश प्रोवाइड करा सकते हो और इस सेंटर के फ्रेंचाइजी आपको GST सुधा सेंटर दे रहा है मात्र 25,000 रुपे इसके बारे में आज के वीडियो में आपको विस्तर जानकारी देने वाला हूं इस वीडियो को complete जरूर देखेगा क्योंकि वीडियो आपके लिए बहुत ही beneficial होने वाला है और दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगए तो उसे share करना मत बूलिएगा और साथी स से different different type के loans अपने customers को provide कर सकते हैं आप बले ही इंडिया के किसी भी कोने में रहते हो आप GSC Sudha Center से जुड़कर आसानी से उन लोगों को loan provide करा सकते हो इसके लिए GSC Sudha Center आपको complete training provide कराता है जैसे कि जिने भी loan चाहिए होता है उनको क्या क्या documents की requirement होती है किस तरीके से उनका loan process करना होता है किस तरीके से उनके loans को apply करना होता है इन सभी चीजों की training आपको GSC Sudha Center से मिलती है और इसके अलावा दोस्तों आप help कर पाते हैं उन लोगों की जिनको loan की requirement है तो अगर आप loan की franchise open करना चाहते हैं तो आप किस तरीके से इसमें earning कर सकते हैं तो friends आप अपने loan center से ना कि सिर्फ loans provide करा सकते हो बलकि loans के अलावा 11 अलग-अलग verticals में services provide करा सकते हो जैसे कि GST से जड़ोई सारी services, जैसे कि income tax से जड़ोई सारी services, health insurance से जड़ोई सारी services, banking से जड़ोई सारी services और साथी साथ दोस्तों travel, immunity, government to customer ऐसी बहुत सारी services आप एक center से provide करा सकते हो तो और friends जो आप पास loan लेने के लिए आता है उस customer का business भी होता है तो आप regular उसके लिए GST filing करके income earn कर सकते हो आप जब उसकी loan apply करते हो तो loan application charge के रूप में आपको कुछ income आती है और इसके अलावा जब आप NBFC या अफिर MFI से loan provide कराते हो तो वहाँ से आपको एक certain income आती है तो इस तरीके से आप एक customer से कई तरीके से income earn कर सकते हो और जिस customer को आप loan दिलाओगे वो customer regular आपका customer बन जाएगा तो वो आपको एक बार इंकम नहीं देगा वो आपको बार बार इंकम देगा क्योंकि आप ना कि सिर्फ loan provide करा रहे हो बलकि loans के अलावा भी आप 500 से ज्यादा services एक center से provide करा रहे हो इसलिए ये business आपके लिए unique business होने वाला है जो कि आपको एक long term का business होगा और साथी साथ एक profitable business होगा इस business को start करने के लिए आपको मातर 25,000 रुपे की capital लगानी है और इस 25,000 की capital को भी GST Sudha Center आपको in terms of commission return कर रहा है कुछ certain terms and conditions से अगर वो आप fulfill कर लेते है तो ये 25,000 रुपे भी आपको return आ जाते हैं और इतना ही नहीं आपको यहाँ पर complete training support मिलता है, digital marketing support मिलता है, आपको hand holding support मिलता है, नो से अधीक भासाओं में इनके customer के center है, आपके किसी भी customer को कोई भी query होती है तो इनके customer के center पे call करके directly कोई भी query का resolution हो सकता है दोस्तों आपके लिए एक unique application होता है, जो application एक आपके लिए होता है और साथी साथ एक application आपके customer के लिए भी होता है, ताकि customer से आपका connection regular बना रहे है अगर आप दोस्तों GST सुधा center open करते हैं और आप loans business को भी start करते हैं तो भी हर महीने आप आसानी से 50,000 रोपे से 1,000,000 रोपा महीना earn कर सकते हो इस समय आप देश के किसी भी कोने में हो, हर कोने में आपको customer की कमी नहीं रहेगी, business की कमी नहीं रहेगी और आसानी से आप एक USP से अधिक customer जोड सकते हो और उन सधी customer को maximum services प्रवाइड करा सकते हो इन सारी services को प्रवाइड करानी के लिए आपकी hand holding ना कि GST सुधा center करता है बलकि आप अगर हमारे तुरू जूडते हो franchise ही बताओ कि तुरू जूडते हो, तो franchise ही बताओ भी अपने business partner EQ Digital की मदद से आपको help करता है कि किस तरीके से आप अपने GST सुधा center को अधिक promote कर सको, अधिक customers ला सको, इसके लिए भी हम आपके hand holding करते हैं यह business opportunity आपको मातर 25,000 पर मिल रही है, इस business को करने के लिए आपको इसके अलावा कोई भी investment करनी के जरूरत नहीं है अगर आप एक छोटा सा office भी लेके बैटेंगे तो उस office से भी run कर सकते हैं, otherwise अगर आप चाहें तो घर से भी इस business को run कर सकते हैं इस business को run करने के लिए 12th pass होना जरूरी है, और इसके अलावा कोई भी पातरता की आवसकता नहीं है और friends, GST Sudha Center पूरे देश के 10,000 से अधिक जबों पर पहले ही open हो चुका है दोस्तों आज आप ही apply करिए, आपको description में Google form दिया गया, उस Google form को fill करिए और पता करिए क्या आपके location पर ये franchise available है की नहीं है, अगर ये franchise available है, तो आज ही इसको opt करें, क्योंकि ये बहुत ही कम समय के लिए open है जैसे ही दोस्तों सारे pin codes पर availability हो जाएगी, उसके बाद आपको ये franchise नहीं मिल पाएगी इसलिए दोस्तों अपना समय बेर्थना करें, ये वक्त है कुछ नया कर गुजरने का, अपने business की lines बढ़ाने का, अपनी income increase करने का, तो अगर आप अपनी income को increase करना चाहते हैं, तो इससे बहतर मों का आपको नहीं मिलने वाला है, जहां पर आप एक center open करते हो, और 11 से अधि future set है, उनका आज business set है, तो अगर आप भी अपना business set करना चाहते हैं, तो आज ही जूड़े GST सुधा center से, मेरा नाम है अशी शगरवार, I am a business दोस्त, नीचे आपको description में form दिया गया, आप उस form profile कर सकते हैं, आपको screen पर number न जबा ले हुए, उन number पर आप call कर सकते हैं, दोस तरह के business के expectation करते हैं, फ्रेंचाईजी बताओ से, comment box पर लिखना न भूले, so इस video को last तक देखने के लिए आपका बहुत धन्यवाद, मैं हूँ आशी शगरवाल, आपका business दोस्त, और आप सभी देख रहे हैं, फ्रेंचाईजी बताओ, thank you. झाल झाल झाल